हेलो स्टूडेंट्स, मैं अमरीश शर्मा। आज हम एक motivational video, जो motivational video आपकी बोर्ड एग्ज़ाम के लिए बहुत बेस्ट वीडियो होगी, जो आपको पढ़ाई के लिए मजबूर करेगी और आपके जीवन का एक आधार स्तंभ साबित होगी। दोस्तों, ये वीडियो एक ऐसे गरीब परिवार की है, उन गरीब परिवार को समर्पित है जिसके बच्चे इस बात को नहीं जानते, उन गरीब परिवारों के बच्चे इस बात को नहीं जानते कि हमारे माता पिता किस प्रकार से मेहनत मजदूरी करते हैं और आपको पढ़ाई के लिए एक अच्छे से या छोटे से किसी भी स्कूल में आपको पढ़ाते हैं, लेकिन उसकी फ़ीस को वहन करने के लिए भी उनको कितनी मशक्क़त, कितनी मजबूरियों का सामना करना पड़ता है। तो हम एक छोटी सी जो चार या पाँच मिनट की एक छोटी सी कहानी के माध्यम से आपके सम्मुख यह बात बताने का प्रयास करेंगे, ताकि आप अपने जीवन में उन सफलताओं को प्राप्त कर सकें जिसको आपको प्राप्त करने से आप अपने माता पिता की पूर्ण रूप से सेवा कर सकें और उनकी इच्छाओं को पूरा कर सकें। तो दोस्तों, हम शुरू करते हैं आज की कहानी को। इस कहानी में एक किरदार होता है रामू का, जो एक बहुत नालायक बच्चा है। उसके पिताजी एक फैक्ट्री में, एक कंपनी में एक मजदूर हैं और वो इतनी मेहनत करते हैं कि अपने पुत्र रामू की पढ़ाई का खर्चा वहन करने के लिए इतनी मेहनत करने के बावजूद भी बहुत थोड़ा पैसा में कमा पाते हैं और अपनी कमियों में और कमी करते हुए उस बच्चे की, अपने बच्चे की पढ़ाई का खर्चा वहन करते हैं। लेकिन उस बच्चे को, रामू को इस बात की कोई परवाह नहीं है कि हमारे माता, हमारे पिता किस प्रकार से मजबूरियों का सामना कर रहे हैं और हमारी पढ़ाई का खर्चा वहन कर रहे हैं। तो वो लड़का रामू क्या करता है, पढ़ाई में उसका कोई ध्यान नहीं होता, केवल हर समय फ़ोन पे लगा रहता है, उसमें कहानियाँ, गाने जो भी सुनता है वो ये काम करता है, लेकिन पढ़ाई के प्रति उसकी कोई अपनी ज़िम्मेदारी में नहीं समझता कि हमारे माता पिता हमको किस प्रकार से पढ़ा रहे हैं और हमें किस प्रकार से पढ़ना चाहिए और हम उनकी मजबूरियों को दूर करें। तो कुछ समय गुजरने के बाद अब रामू के बोर्ड एग्ज़ाम होने ही वाले थे, केवल कुछ ही दिन शेष थे। तो एक दिन उसका दोस्त श्यामू, जो उसकी कक्षा में पढ़ता था, उसके विद्यालय में पढ़ता था, उसका क्लासमेट था, लेकिन वह अपनी कक्षा में बहुत होशियार था और बहुत सभ्य लड़का था, पढ़ने वाला लड़का था। तो वो उसके घर आया उसने देखा कि श्यामू ने क्या देखा कि रामू क्या कर रहा है, उसकी वो भी उसके पास आता है और दिखाता है, श्यामू, क्या तुमने ये गाना देखा? ये नया गाना रिलीज़ हुआ है। देखो यार, इसको देखो तुम भी। तो उसको दिखाता है, श्यामू उसको देख तो लेता है, लेकिन वो समझ समझ जाता है क्या कि उसके माता पिता उसका घर भी उसके घर के पास ही होता है, उनके सब स्थिति, आर्थिक स्थिति के बारे में जानता है कि वो कितना नालायक किस्म का लड़का है और उसके माता पिता किस प्रकार से उसको पढ़ा रहे हैं, कितने मजबूर हैं। लेकिन रामू उस बात को समझ नहीं पा रहा है। तो वो क्या करता है, श्यामू रामू से कहता है, रामू, यार आज कहीं घूमने चलते हैं। तो रामू खुश हो जाता है, क्योंकि उसको टाइम स्पेंड करने के लिए कुछ ना कुछ बहाने चाहिए थे, चाहे फ़ोन हो, चाहे टीवी हो, चाहे कहीं घूमना हो। ऐसे व्यक्तियों की अपनी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती। उसको जो ऐसे काम कह दिया जिसमें कोई साथ साथ तो उसमें खुशी हो, लेकिन बाद में इसमें दुख ही मिलता है। जो ऐसे काम होते हैं, फ़ोन चलाना, घूमना फिरना, कहानी सुनना, नाटक देखना, तो उसको काम बहुत अच्छा लगा, भाई घूमने चलना है, चलो यार, मैं सोच रहा था कि आज बोरियत सी महसूस हो रही है, आज कहीं घूमने चलें। तो श्यामू रामू को लेकर चल देता है, चलो भाई घूमने चलेंगे। तो वो उसको उसी स्थान पर ले जाता है जहाँ पर रामू के पिताजी एक कंपनी में एक मजदूर थे। उसी कंपनी में ले जाता है, कहता है कि भाई मेरे इस कंपनी में तुम्हें एक मूवी चलेगी आज हाफ टाइम में, और हम उसको देखने चलेंगे। और देखा पिक्चर, एक बिग पिक्चर दिखाई जाएगी उसमें बिग स्क्रीन पर, और बहुत अच्छी मूवी है। तो उस झांसे के साथ वह चले जाता है। तो उसको उस चैम्बर में, उस कमरे में ले जाता है जहाँ पर उसके पिताजी मजदूरी कर रहे थे और हाफ टाइम हुआ था, तो वो पसीने से लथपथ थे और किसी दूसरे मजदूर से, अपने दोस्त से बात कर रहे थे, यार कि हमने अपना जीवन बर्बाद कर दिया, हम अपने जीवन की कोई अहमियत नहीं समझ पाए, अगर आज हम पढ़ते लिखते तो शायद आज इस फैक्ट्री में, इस कंपनी में मजदूर ना होते, हम भी शायद मैनेजर या मालिक तो कम तो कम होते ही इस कंपनी के, लेकिन हमने कुछ नहीं किया। लेकिन फिर भी मुझे एक आशा है, ये बात रामू के पिताजी ने कही कि फिर भी मुझे एक आशा है कि मैं चलो जैसा हूँ वो तो हूँ, अब कुछ नहीं हो सकता, जीवन का आधे से ज़्यादा हिस्सा गुजर चुका है, लेकिन मेरा जो पुत्र है रामू, मैं उसको इतना अच्छा पढ़ा रहा हूँ, इतनी अच्छी अच्छी किताब ला के दे रहा हूँ, अच्छा स्कूल है, अच्छे टीचर्स हैं तो शायद मैं उसको इतना पढ़ाऊँगा कि वो एक ना एक दिन इस कंपनी का मालिक होगा। तो ये बात श्यामू के द्वारा रामू सुनता है। तो जब रामू सुनता है, वह एक दीवार के पास पास में ही इस बात को खड़े होकर सुन रहे हैं। तो रामू क्या करता है, उसकी आँखों से आँसू बहने लगते हैं। वह सोचता है कि मैं कितना नालायक हूँ, कितना आवारा किस्म का हूँ कि मैं, हमारे पिताजी हमको इतनी मजबूरी में, इतनी दिक्कत का सामना कर कर मुझको पढ़ा रहे हैं और मैं टीवी देख रहा हूँ, फ़ोन चला रहा हूँ, घूम रहा हूँ। लेकिन मैं भी आज से इस चीज़ को छोड़ते हुए अपना जीवन का मुख्य एक ही उद्देश्य होगा कि मैं अपने पिताजी को कम से कम इतनी खुशी तो दूँगा ही कि मुझको एक किसी कंपनी का, किसी फैक्ट्री का मैनेजर या एक अधिकारी तो बनना ही बनना है। और मुझे शायद मेरे पास भी कल को एक कंपनी होगी और मैं उसका मालिक बनूँगा। तो ये मेरा उद्देश्य होगा कि मैं अपने पिताजी के लिए, अपने माता पिता के लिए अपने आप को इतना काबिल ज़रूर बनाऊँगा, इतना पढ़ूँगा, इतना लिखूँगा कि मेरे पास भी कल को एक कंपनी होगी। तो यही बात उसने बाद में सफलता प्राप्त करते हुए इतना पढ़ा दिन रात, उसका केवल एक ही उद्देश्य रहा कि मुझको पढ़ना है और एक कंपनी को प्राप्त करना है, मुझको पढ़ना है और कुछ कंपनियों का मालिक बनना है। तो उसको एक इंटरव्यू में पूछा गया, तुम्हारा क्या उद्देश्य रहा, तुम इतनी सफलता प्राप्त की, हर एग्ज़ाम में आप सफल रहे, आपका हर उद्देश्य पूर्ण हुआ। तो उसने कहा कि मेरा एक ही लक्ष्य है, मेरे पिताजी का जो लक्ष्य है वही मेरा लक्ष्य था, इसलिए मैं सफलता हमेशा चढ़ता रहा और मेरा यही एक मुख्य उद्देश्य रहा। Okay, thank you guys, okay.